सब्सक्राइब करें मेरे चैनल Drawing Study को और बेल के आइकन को दबा दें, साथ ही ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले।
सभी को मेरा राम राम। आज हम छठी कक्षा का प्रश्न नंबर चौबीस पढ़ेंगे। ए बी रेखा पर बिंदु ए पर प्रकार द्वारा पचहत्तर डिग्री का कोण बनाओ। तो अभी तक हमने एफ ए वन और एफ ए टू के सारे क्वेश्चन ज्योमेट्री के पढ़े थे। अब हम एफ ए थ्री के क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। ये सिलेबस हमारा है, तो उसमें है पहला हमारा है चौबीस नंबर, इसमें पचहत्तर डिग्री का कोण है। तो सबसे पहले हम लेंगे ए बी रेखा जो हमें दी हुई है, इस तरह से हम ए बी रेखा लेंगे और हमने ए पॉइंट, जो आपका ए पॉइंट है, ये आपका ए पॉइंट है, ये इस पॉइंट का नाम ए दिया हुआ है, तो हमने ए पॉइंट पर प्रकार रखनी है और यहां से हमने डॉटेड ऐसे चाप लगानी है इस तरह से, और इस चाप का हम नाम देते हैं यहाँ पे P। अब हमने ए पी जितनी हमने प्रकार खोल रखी थी और P पे रखनी है और यहाँ से पहली चाप लगानी है। इस चाप का हम नाम दे देते हैं R। उसके बाद हमने R पर प्रकार रखनी है और एक चाप हमने और इस तरह से यहाँ पे लगा देनी है इस तरह से। इस चाप का नाम हम दे देते हैं H। अब हमने R और H जो है इन चापों को आगे बढ़ा देना इस तरह से हमने H से बढ़ा दी है, फिर H पर प्रकार रखी और R वाली चाप के बराबर हमने यहाँ से काट दिया। तो ये आपको पता ही है ये कितने डिग्री का कोण बना हमारा, अपने दिमाग में रखिए बात, कितने डिग्री का कोण बना, शाबाश, ये हमारा एंगल बना नब्बे डिग्री का, और इसको हम यहाँ पे डॉटेड लगा देंगे। अब आप पूछेंगे कि हमने तो पचहत्तर डिग्री का बनाना था जी, ये नब्बे डिग्री का क्यों बना दिया? तो बेटा पचहत्तर डिग्री का कोण बनाने के लिए पहले हमें नब्बे डिग्री का कोण बनाना पड़ता है। अब ये आपका नब्बे है, ये आपका साठ है, तो ये नब्बे डिग्री कोण पे हमने नाम दे देना है एन। तो इसका जो दूरी होती है वो तीस की होती है, तो वहां आधा करेंगे तो पंद्रह पंद्रह हो जाएगा, तो साठ और पंद्रह पचहत्तर, और नब्बे में से यदि पंद्रह घटा के तो भी आपका पचहत्तर बनेगा, नब्बे में से पंद्रह घटा के। तो हमने क्या करना है, एक चाप हमने आर पे रख करके आगे की बढ़ा दिए और अब हमने यहाँ एन पॉइंट, ये आपका एन पॉइंट है, यहाँ हमने चाप रख दी है और हमने जो है वो इस चाप को यहाँ से ऐसे काट देना है। अब जहां पे ये कट रही है ये पॉइंट हमारा आ गया सी, और हमने सी जो बिंदु है, ये आपका सी बिंदु जहाँ दोनों आपकी चापें कट रही है बेटा, यहां से हमने ए के साथ इसको मिला देना है और हम इसको बिल्कुल डार्क मिलाएंगे इस तरह से। ये देखो इसमें तीन तरह की लाइनें आपको दर्शाई जा रही है। दी हुई रेखा ये हल्की होती है, ये आपकी सहायक रेखा है, ये डॉटेड लाइन है, ये आपकी आंसर रेखा है, ये उत्तर की रेखा जिसको हम कहते हैं। ये आपका प्रश्न जो है वो बनके तैयार हो गया है। ये हमारा एंगल बना है पचहत्तर डिग्री का। ये प्रश्न नंबर आपका है चौबीस। अब हम अगला प्रश्न पढ़ेंगे, प्रश्न नंबर पच्चीस। ये है ए बी रेखा पर बिंदु ए पर प्रकार द्वारा साढ़े सैंतीस डिग्री का कोण बनाओ। तो हमने इससे पहले पचहत्तर डिग्री का कोण बनाया था, तो हम फटाफट पहले पचहत्तर का ही कोण बनाएंगे, उसका आधा हम करेंगे तो हमारा जो है वो साढ़े सैंतीस डिग्री का कोण बनेगा। तो हमने सबसे पहले वही मेथड हमारा है, क्योंकि इसमें कहा है कि ए बी रेखा पे आपने बिंदु ए पर बनाना है। तो ये आपकी ए बी रेखा आ गई है, ये आपका ए पॉइंट है, ये आपका बी, इस पॉइंट का नाम बी है, इस पॉइंट का नाम ए दिया हुआ है। हमने क्या करना है, फटाफट हम यहाँ पे चाप लगा देंगे इस तरह से। इस चाप का नाम हम यहाँ पे भी पी दे देते हैं और पी पॉइंट पर प्रकार करके हमने पहली चाप लगा दी, इसका नाम हम दे देते हैं यहाँ पे आर। फिर हम दूसरी चाप लगाते हैं, आर है, और इस चाप आर पॉइंट पर प्रकार हमने इस तरह से रख दिया है और हम आगे चाप लगा देंगे इस तरह से, और इस पॉइंट का नाम हम दे देते हैं एफ। अब हमने क्या करना है, आर पॉइंट पर प्रकार रखो, चाप ऊपर को लगा दो, यहां से एक चाप और लगा दो। अब ये कितने डिग्री का कोण बन गया हमारा, ये मैंने अभी बनाया था और ये डॉटेड बनेगा। शाबाश, कितने डिग्री का कोण बना, नब्बे डिग्री का, और इसका नाम हम दे देते हैं एच। एच नाम हमने दे दिया, इस पॉइंट का नाम एच है बेटा, ये ध्यान रखना है। तो हमने आर से चाप लगानी है, एक चाप हम लगाएंगे एच पॉइंट से। और अब ये बताओ शाबाश, ये कितने डिग्री का कोण बना हमारा? क्योंकि मैंने अभी ये कोण बनाया था इसलिए आपके जहन में, दिमाग में ये बात होनी चाहिए कि यदि हम नब्बे डिग्री के कोण का और साठ डिग्री की जो चाप हमारी लगी है इसका हम आधा करते हैं तो कितने डिग्री का कोण बनता है? शाबाश, ये आप बता सकते हैं। ये आपका कोण है, यहाँ जो इस पे नाम है वो एन है, ये आपका नाम डी दिया हुआ है, इधर नाम आपका ई है। तो ये आपका, अब ये जो कोण बना ये मैं बता देता हूँ, ये बना पचहत्तर डिग्री का, और हमने कोण बनाना है साढ़े सैंतीस डिग्री का। तो हमने पी पर प्रकार रखनी है और यहाँ तक प्रकार खोलनी, ये ये आपका जो पचहत्तर डिग्री का है ना यहाँ तक। और हमने क्या करना बच्चों, यहाँ से हम चाप लगाएंगे इस तरह से, ये आप देख सकते हैं, ऐसे हम चाप लगाएंगे। और अब हम यहाँ प्रकार रखेंगे, जो ये हमारा पचहत्तर डिग्री का कोण ये चाप पे कट रहा है, और पी जितनी प्रकार खोल के हम यहाँ से इस तरह से चाप लगा देंगे इस तरह से, जहां पे दोनों चापें आपस में कट रही है, इस पॉइंट पे कट रही है, इसका नाम हम दे देते हैं के। अब हमने क्या करना है, के और ए इसको हमने अच्छे से मिला देना है डार्क मतलब ये इस तरह से। अब ये जो आपकी लाइन आ रही है ये सी ए बी, ये जो कोण बन रहा है ये बन रहा है साढ़े सैंतीस डिग्री का। इस तरह से ये हमारा साढ़े सैंतीस डिग्री का कोण बन रहा है। ये प्रश्न नंबर आपका पच्चीस है। इस तरह से आपने भी इसको अच्छे से बनाना है।